नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mukta dixit astrologer. आज हम बात करेंगे कंपनी Kundali Analysis में Yes Bank की। इसमें क्या स्थिति आगे बन सकती है, क्या हो सकता है, इसके बारे में आपको जानकारी दूंगी। बहुत से लोगों के मैसेज थे इसके लिए, तो इसके बारे में आपको इसकी कुंडली के बारे में बतलाऊंगी। इसकी जो नींव रखी गई थी 2004 में, और इसके जो फाउंडर थे वह थे राणा कपूर और अशोक कपूर। इनके द्वारा ये निर्मित कंपनी है। और जो यह एन ई एस ई में जो शामिल हुई थी ये, तो वह डेट थी 15/6/2005। उसी के अनुसार मैं आपको यहाँ पर वर्णन कर रही हूँ, क्योंकि व्यक्ति, कार्य करने वाला, साथ देने वाला, साथ में काम करने वाला, सभी के भाग्य से कंपनियाँ चलती हैं। तो जब यह पब्लिक में शामिल हो जाती है तो जनता का भाग्य भी इसमें लग जाता है। तो जैसा कि Yes Bank के बारे में हम जानते हैं, इसने कुछ समय बहुत अच्छा काम किया, लेकिन अचानक जो है परेशानियों का दौर से भी यह कंपनी गुजरी। तो इसके अनुसार क्या स्थिति बन सकती है वह मैं आपको बतलाऊंगी। जो, जो भी जानकारी डेटा है वह सब इंटरनेट से लिया गया है। तो सबसे पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे कार्यालय से gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil आदि का दैनिक, वीकली, मंथली प्रेडिक्शन भी दिया जाता है और आप अपनी जन्म पत्रिका भी दिखला सकते हैं। तो इसी एस्ट्रोलॉजी के बेस पे आज हम Yes Bank का जो है वर्णन कर रहे हैं। तो जो डेट ली गई है उसी डेट के अनुसार तो जो कुंडली निर्मित होती है सिंह लग्न आती है, कन्या राशि का है। कन्या राशि में जो है चंद्र गुरु केतु का योग बना हुआ है। लाभ में शुक्र बुध और सूर्य हैं। शनि बारहवें भाव पे विराजमान है कुंडली चक्र में, और जो है अष्टम भाव पे मंगल राहु का योग बना हुआ है। तो जी हाँ दोस्तों, इस स्थिति के अनुसार और जिसका नक्षत्र पड़ता है उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र का द्वितीय चरण, तो इस स्थिति में ग्रह स्थिति के अनुसार क्या स्थिति बनी। तो जब यह 2005 में शामिल हुई तो 2008 तक इसने बहुत अच्छा काम किया। इसके बाद चंद्र की महादशा चली, तो चंद्र जो है व्यय का कारक था, लेकिन लाभ में बैठा हुआ था, तो इसमें भी जो है अच्छे लाभ देखने को मिले थे बैंक में। और इसके बाद अब जो वर्तमान में ग्रह स्थिति के अनुसार जो दशा चल रही है Yes Bank के लिए, तो मंगल की जो है महादशा चल रही है और यह 2025 तक चलेगी।
तो मंगल जो है अष्टम भाव में राहु के साथ हैं, कुंडली के कारक ग्रह मंगल जो है भाग्य के कारक भी हैं, चतुर्थ भाव पब्लिक सेक्टर के कारक भी हैं। इसीलिए इस कंपनी में अभी बीच में जो कुछ समय पहले हमें जो भारी गिरावट देखने को मिली थी, इसी के कारण से, क्योंकि जैसी दशाएं चलती हैं उसी प्रकार से व्यक्ति का जीवन हो या कोई भी कार्य हो उसमें अंतर ज़रूर आता है। तो मंगल जो है अष्टम में रहने के कारण जो है यहाँ पर विशेष हानियाँ देखने को मिली थी। और इसके साथ जो है 2018 से लेकर के जो है 21/3/2022 तक मंगल में शनि का अंतर रहा। शनि भी व्यय स्थान पर रहने के कारण इसने जो है हानि ही किया, यानी कि मद्दी का दौर ही लाया। इसके बाद जो है 21 मार्च 2022 से लेकर के 18/3/2023 तक यहाँ पर बुध का जो समय चल रहा है कंपनी के लिए, यहाँ पर ये कुछ लाभ आपको दिला सकता है। इसके बाद पुनः 18 मार्च 2023 से लेकर के 18/8/2023 तक यहाँ पर फिर जो है कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति मार्केट में देखने को मिल सकती है आपके Yes Bank के लिए। और इसके बाद पुनः 2023 से लेकर के 25 का समय इसके लिए अच्छा रह सकता है। तो यह जो जानकारी थी मैंने आपको जो है एस्ट्रोलॉजी के बेस पे दी है। तो ग्रह स्थिति के अनुसार जो मंगल की दशा है, लेकिन इसमें लाभ में जो ग्रह बैठे हैं इनकी अंतर्दशा आने पर लाभ के योग बन जाते हैं। इसके बाद राहु महादशा चलेगी तो यह भी उतार चढ़ाव से भरपूर रहेगी। तो जी हाँ दोस्तों, क्योंकि लग्न का कारक जो है सूर्य लाभ में बैठा है, इसलिए लाभ के योग इसमें अवश्य बनते रहेंगे। लेकिन जब भी अष्टम, छठम, बारहवें भाव के ग्रहों की दशा अंतर्दशा का जो है गोचर होगा तो पुनः यहाँ पर हमें जो है डाउन की स्थिति देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार से जानकारी अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।